यदि जीवन में सुख चाहते हो, ऐसा सुख जो कभी ना खत्म हो, यदि आपको सुख चाहिए सच में, वस्तुओं का सुख नहीं, आपको ऐसा सुख आनंद हो, तो वो कैसे मिलेगा? जय श्री राम दोस्तों, कैसे आप सब लोग? दोस्तों मैं भी ठीक हूँ। दोस्तों जीवन में यदि सुख चाहिए, आपको आनंद चाहिए, जो आप हर समय हर घड़ी आप आनंद में जिए, अपने होने का अर्थ समझें, तो इसको कैसे पा सकते हैं? दोस्तों आज का मेरा वीडियो इसी पर है। दोस्तों रोज की तरह यदि आपको मेरा वीडियो पसंद आता है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, मेरे वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, शेयर भी करें और शेयर में जय श्री राम लिखें, क्योंकि राम हमारी ऊर्जा है। दोस्तों हम सनातनी हैं और सनातन सबसे पुराना, सनातन की एक एक बात में वैज्ञानिकता है, कहीं भी कुछ भी झूठ नहीं है। कुछ लोग कहते हैं ना बस कथा कहानियों में है सनातन, लेकिन मैं बताना चाहती हूँ कि वो जो कथा कहानी एक बहुत आसान सरल माध्यम है आपको सिखाने का कि क्या होना चाहिए और क्या नहीं होना चाहिए। अगर किताबें कम पढ़ी हैं, शास्त्र कम पढ़े हैं, तो फिर आपको कैसे पता लगेगा? तो आप छोटी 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 कहानियों से बहुत कुछ सीख सकते हो। तो दोस्तों इसी तरह की एक छोटी सी कहानी मैं भी आपको सुनाऊंगी और उस कहानी से आपको पता लगेगा कि हम अपने जीवन में हमेशा आनंदित और सुखी कैसे रहें। तो दोस्तों शुरू करते हैं कहानी। एक चमार था जो कि उसकी छोटी सी एक दुकान थी और वो आपको पता ही है चमार जूते वूते बनाने का काम करता था। लेकिन कर्म तो अपनी जगह है, लेकिन बुद्धि विवेक सब अलग-अलग होता है। देखिए पुराने जमाने के अनपढ़ लोगों को भी वो वाली शिक्षा होती थी जो असल में शिक्षा उत्थान करने की है। तो एक दिन क्या हुआ कि जो चमार की जो दुकान थी ना, उसके बाहर एक गड्ढा था। उस गड्ढे में पानी भरा हुआ था और उस पानी में एक कमल खिला हुआ था जो कि बहुत सुंदर था, बहुत खूबसूरत था। वहां से राजा और राजा के सिपाही जा रहे थे। अब सिपाही सिपाही जा रहे थे तो राजा की नजर उस कमल पर पड़ी और राजा जा रहे थे किसी संत के दर्शन के लिए। वे संत जो कि दिव्य पुरुष थे, उनके दर्शन के लिए राजा जा रहे थे। तो राजा ने देखा इतना खूबसूरत फूल, ये कमल का पुष्प तो मैं अपने उन संत को भेंट देना चाहता हूँ। तो राजा ने सबको रोका और फटाफट करके चमार जी के पास गए। कहा कि आप मुझे ये आपका कमल का फूल जो खिला हुआ ये बहुत पसंद आ रहा है और मैं यात्रा पर हूँ, तो मैं आपसे कमल का फूल मांगता हूँ, आप खरीदना चाहता हूँ, आप इसकी कीमत बताएं।
चमार को थोड़ा सा वो हो गया खरीदना, राजा तो ले सकता है सीधे, लेकिन खरीदने की बात है। तो राजा ने कहा कि आप इसकी कीमत बताओ। तो चमार ने कहा देखो मैंने आज तक इसको कभी बेचा नहीं है, तो मेरे को इसकी कीमत पता नहीं है। हाँ आप खुद से मैं मुझे इसकी कीमत बताओ, आप बताओ ये कितने में बिक सकता है। तो राजा ने कहा कि ठीक है, तुम्हें नहीं पता है तो तुम पांच, मैं तुम्हें पांच सोने की असरफियां दूंगा और आप मुझे ये कमल दे दो। चमार ने सोचा पांच सोने की असरफियां, वाह वाह, मुझे तो पता ही नहीं था ये कमल का फूल इतना कीमती है। तो चमार ने बोला नहीं नहीं। <clears throat> राजा ने बोला चलो दस, दस सोने की असरफियां। चमार ने भी सोचा, उसका भी लालच बढ़ने लगे, सर नहीं नहीं दस नहीं। तो फिर राजा ने कहा कितना, सौ। चमार ने कहा नहीं। फिर राजा ने कहा हजार, बढ़ाता गया कीमत बढ़ाता गया, हजार सोने की असरफियां। उस चमार ने बोला नहीं नहीं, हजार भी नहीं। फिर राजा ने कहा चलो दस हजार। <laughs> चमार ने बोला कि अरे वाह ये क्या हो रहा है, चमार बहुत सकते में आ गया, एक कमल के फूल की कीमत। चमार ने कहा नहीं नहीं, दस हजार भी नहीं। फिर राजा ने कहा चलो एक लाख स्वर्ण मुद्राएं। चमार की तो दिमाग खराब हो गया, बोला एक लाख। चमार ने कहा नहीं मैं इसको बेचना ही नहीं चाहता हूं बस। फिर राजा ने बोला दो लाख स्वर्ण मुद्राएं, तुम बोलो इसको दो मुझे, मैं तुम्हें दो लाख स्वर्ण मुद्राएं दूंगा। चमार ने कहा आप वैसे इस पुष्प को लेके कहाँ जा रहे हैं? राजा से पूछा मैं पूछ सकता हूँ आपको किसको देने के लिए चाहिए ये? तो राजा ने कहा कि मैं एक दिव्य पुरुष संत हैं, उनके दर्शन के लिए जा रहा हूँ और मैं उनको ये भेंट करना चाहता हूँ। चमार ने कहा मुझे आपसे, मैं इसको बेचूंगा नहीं, लेकिन इसको तोड़ करके मैं भी आपके साथ चलूंगा और मैं स्वयं उनको भेंट करूंगा। राजा क्या करते फिर, राजा ने कहा चलो फिर। तो आगे आगे वो चमार अपना पुष्प लेके चल रहे थे, पीछे पीछे राजा और राजा के सिपाही चल रहे थे। चलते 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 वो चले गए संत के पास। संत जो थे वो दिव्य पुरुष थे, उनको दिव्य दृष्टि थी, उनको सब कुछ दिख रहा था। और उन्होंने वो राज चमार ने वो पुष्प उठाया और उन दिव्य पुरुष संत के आगे भेंट कर दिया, दोनों हाथ जोड़ के नतमस्तक हो गए। तो जो दिव्य पुरुष थे, संत थे, उन्होंने कहा कि तुम सच में भागीदार, भागीदार हो, तुम इसकी योग्यता रखते हो कि तुमको भगवत प्राप्ति हो। क्यों? तुम्हारे अंदर इतना बड़ा त्याग कि तुमने दो लाख स्वर्ण मुद्राएं ठुकरा दी, दो लाख स्वर्ण मुद्राएं ठुकरा दी और तुमने कहा कि नहीं, मैं स्वयं स्वयं इन पुष्प को गुरु को अर्पित करूंगा। तो इस तरह से वो उनके जो दिव्य पुरुष थे उन्होंने उनको आशीर्वाद दिया, उनको गुरु मंत्र दिया। उसके बाद उन्होंने गुरु मंत्र किया और आप पूरा जीवन सुखमय जीने के साथ साथ उन्होंने अंत में भगवान की प्राप्ति हुई, उनको भगवत प्राप्ति हुई। इस तरह से एक चमार को भगवत प्राप्ति हो गई। किस वजह से? देखो अब आप बताओ जरा, सोचो। <laughs> हाँ, त्याग। जीवन में जो त्याग करता है और त्याग के साथ जीता है, त्याग के साथ भोग करना ही असली सुख है। तो दोस्तों, आपको जीवन में सुख चाहिए ना, तो त्याग सीखो। अगर असल में सुख चाहिए, आनंद चाहिए, तो त्याग के साथ जीवन जिए। देखो आपको बहुत ही आनंद आएगा। और अगर आप भोग पे रहते हो, सिर्फ भोग करते हो, तो आप जीवन में आपके पास सब कुछ होगा लेकिन आप सुखी नहीं होंगे। तो, तो दोस्तों, आपको वीडियो कैसे लगा आप कमेंट जरूर करें और त्याग के साथ अपने जीवन को जिए, सुखमय बनाएं। Thank you for watching. जय श्री राम।